30 जून से शनी चलने वाले हैं उल्टी चाल 149 दिन तक रहेंगे कुम्ब राशी में वक्री में राशी वालों को जहलने पड़ेंगे कश्ट 139 डेस का पीरिड है जिसमें शनी वक्री ही रहेंगे 15 नुमबर को शनी दुबारा मारगी होंगे अब वक्री और मारगी होने का जोतिश में बहुत महत्व है हलाकि एक समाने प्रक्रिया है जो हर साल होती है शनी लगबग 140 दिन हर साल वक्री रहते हैं लेकिन जोतिश में इसकी एहमेत इसलिए जादा है क्योंकि वक्री ग्राय का चेश्टा बल बढ़ जाता है चेश्टा बल बढ़ने के कारण वो अपने अच्छे या बुरे दोनों तरह के परिणाम करने में ज़्यादा सक्षम हो जाता है चेश्टा बल बढ़ता इसलिए है क्योंकि सूरे से प्लैनेट्स की एक निर्धारी दूरी है जब वो दूरी थोड़ा क्रोस करते हैं तो वो वक्री हो जाते हैं जैसे शनी लगबग 120 डिग्री दूर रहते हैं शनी के लेकिन जैसे ही वो 120 डिग्री से ज़्यादा पार चले जाते हैं तो वो वक्री हो जाते हैं ऐसी स्थिती में उनका जो चेश्टा बल बढ़ जाता है और अच्छे या बुरे परनाम दोनों तरह के परनाम करने में शनी जो हैं वो ज़्यादा पावरफूल हो जाते हैं अब जब शनी वक्री हो जाएंगे जब उनका पावर ज्यादा बढ़ जाएगा जब उनका चेश्टा बल ज्यादा बढ़ जाएगा तो वो कौन सी ऐसी चार राशिया हैं जिने खास दोर पर ध्यान रखने की जरूरत पड़ेगी अगली राशी जिसको ये ध्यान रखना है वो है मीन राशी मीन राशी के जात्कों के लिए जैसे आप चार्ट पर देख सकते हैं शनी की साड़े साथी का पहला फेश चल रहा है हाला कि मीन राशी जलतत्व की राशी है करक राशी और विष्टिक राशी भी जलतत्व की राशी है यहाँ पर आकर शनी बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं करते लेकिन दृष्टी वाला नुकसान जो है वो हो जाता है और जब प्लैनेट वक्री अवस्था में है तो उसका ज़्यादा नुकसान होता है अब शनी की दृष्टी यहाँ पर आप देख सकते हैं, बारवे में बैठे हैं तो तीसरी दृष्टी से दूसरे भाव को देख रहे हैं, दूसरा भाव आपका धन भाव है, दूसरा भाव आपका कुटूम्ब भाव है, दूसरा भाव आपका लेंगवेज का भाव है, तो को सकता है कि टुम्ब में किसी को फिजिकल समस्या आ जाए यह सारी चीजें हो सकती हैं शनी के इस पुरमाव के कारण मीन लाशी के लिए अब देख सकते हैं कि यह जब बार हमें बैठे हैं तो ले जाएगा ऐसी भी स्थिती पैदा हो सकती है और वो पैसा लंबे समय के लिए लटक जाए ये स्थिती भी आपके सामने आ सकती है चुकि छटे भाव के उपर शनी की दृष्टी है तो डाइजेक्शन से समंदित समस्या हो सकती है रोग कोई न कोई डिवलप हो सकता है बोड़ी के लोवर पार्ट में खास तोर पर स्टमक के अरिया में इसके इलावा कोई ऐसा कोई पुराना मामला हो सकता है जिसमें आप उड़ज जाओ या कोई लिटीगेशन या कोई आपके उपर जूठा एलिगेशन लगा दे इस तरह की स्थितिका भी आपको सामना करना पढ़ सकता है क्योंकि रोग रिन शत्रू छटा भाव तीनों के उपर गुरु की दृष्टी और तीनों ही सिग्निफिकेंट शनी के पर भामे आगए यह negative influence है इससे निश्ची तोर पर बचना चाहिए गरंटी मत किसी के लीजिएगा उधार मत किसी को दीजिएगा और शनी की दृष्टी यहाँ पर पढ़ रही है नों भाव के उपर यह भागेस्तान होता है भागेस्तान के उपर शनी की दृष्टी का मतलब है कि यहां से समंदित जो फल है वो थोड़े से स्लो हो जाएंगे यहां से हम अध्यात्म देखते हैं यहां से हम यात्रा देखते हैं धार्मे की यात्रा यहां से देखी जाती है भागे यहां से ही देखा जाता है यह कुंडली का सबसे शुब भाव होता है जब यहाँ पर शनी का प्रभाव है तो निश्चित तोर पर यदि आप धार्मिक यात्रा पर जा रहे हैं तो रास्ते में अपने डॉकूमेंट्स वगरा पूरे चेक करके जाएगा गाड़ी वगरा जरूर चेक करिए क्योंकि यही अवधी आ रही है जब धार्मिक यात्राएं बहुत बड़े लेवल के उपर होंगी क्योंकि इन्ही महीनों में श्रीमनाथ जी की यात्रा चलेगी हेमकुन साब की यात्रा चलेगी इन्ही महीनों में चारधाम यात्रा भी चल रही है तो यहाँ पर यदि आप ज जो है वो त्यारी करके जाए इसके अलावा यदि आपको प्रजेक्ट कर रहे हैं वहां पर हो सकता है क्यों ना कोई बादा आ जाए तो वहां पर कोशिश करिए कि पेशन्स के साथ काम लेंगे तो चीजे धीरे-धीरे निकल जाएंगी आगे ये चार राशिया हैं जिनको कुछ चीजों का ध्यान रखना पड़ेगा शनी की इस 149 दिन की वक्र वस्ता के दुरान यदि आपकी कुंडली में शनी की स्थिती खराब है चुकि आपके ओपर ढ़िया या साड़े साथी इन सभी राशियों के ओपर चल रही है शनी की स्थित मंतराज जो हैं वो जरूर जपें चाहे डिली एकमाला करके जपें तो आपको उसका जो है वो पॉस्टिव असर देखने को मिलता है काले कपले कोशिश करें अवाइड करें शनी देव को जो शनी वार के दिन शाम के समय सरसो का तिल शनी देव की शिला पर अर्पित करें हो सके तो शनी देव की शिला का दूद, दही, शहत, मख़न, चीनी के साथ अभी शेक किया जाए, वो एक बहुत अच्छी रेमेडी है, और शनी के दान के रूप में, आप काली उड़त की दाल, दान कर सकते हैं, लोहा दान कर सकते हैं, यह सारी रेमेडी जो हैं, वो शनी देव शेयर जरू करिए पेज को सब्सक्राइब जरू करिए इसके साथ ही मुझे दीजिये जाज़त नमस्कार